डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो लेक्चर में हम Assembly Language का एक इम्पोर्टेंट प्रोग्राम जो है डिस्कस करेंगे, जो अक्सर कॉलेज और यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम में पूछा जाता है। Write a program that converts a eight bit binary number into hexadecimal number. हम किस तरीके से एक एट बिट नंबर को Hexa-Decimal नंबर में कन्वर्ट कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने .Model small Directive जो है वो डिफ़ाइन किया, स्टैक Segment जो है हंड्रेड हेक्स का डिफ़ाइन किया, डॉट डाटा Segment के अंदर हम लोगों ने एक मैसेज डिक्लेयर किया नंबर इन Hexa-decimal फॉर्मेट, ताकि स्क्रीन के ऊपर एक मैसेज डिस्प्ले हो और उसके बाद Hexa-decimal में हमारा नंबर जो है वो डिस्प्ले हो। कोड Segment में हमने प्रोसीजर लिखा मेन प्रॉक, डाटा Segment को हमने डी एस असाइन किया, मैसेज हमने डिस्प्ले किया। यहाँ पर हम लोगों ने एक नंबर जो है वो इनिशियलाइज़ किया। ए एल में हमने one zero one zero one zero one one binary form में एट बिट का नंबर जो है वो हमने ए एल में मूव किया। अब मूव कर रहे हैं ए एल की वैल्यू को बी एल में, यानी कि इसका मतलब ये है कि जो ए एल में वैल्यू पड़ी हुई है वो हम बी एल में क्या कर रहे हैं, सेव कर रहे हैं वन ज़ीरो वन ज़ीरो और इसके साथ वन ज़ीरो वन वन। यहाँ पर अब हम एंड कर रहे हैं ए एल के साथ टेट्रा वन और टेट्रा ज़ीरो। इसका मतलब ये है कि हम ये चाहते हैं कि ये जो फर्स्ट फोर बीट्स हैं ये हमारी अनेबल रहें ए एल रजिस्टर की, और ये जो आपकी नेक्स्ट फोर बीट्स हैं ये आपकी डिसेबल हो जाएं। तो जब हम एंड करेंगे तो इसका मतलब ये है यहाँ पर हमारे पास जो ए एल की वैल्यू बनेगी वो वन ज़ीरो वन ज़ीरो और ज़ीरो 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 ज़ीरो, ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी after this statement. Shift right A L comma four, इसका मतलब ये है कि अब हम ए एल की वैल्यू को राइट शिफ्ट कर रहे हैं फोर बिट। हम ये चाहते हैं कि ये वाली फोर बिट जो हैं ये हमारे यहाँ पर इस जगह पर प्लेस हो जाएं। तो इसका मतलब ये है कि जब हम इसको राइट शिफ्ट करते हैं तो हमारे पास ए एल की वैल्यू कुछ यूँ बनेगी हमारे पास वन ज़ीरो वन ज़ीरो, यानी कि ये जो हमारे पास बिट्स थी जो राइट साइड पे थी इनको हम लोगों ने ये, ये जो आपके पास बिट्स थी लेफ़्ट साइड पे इनको हमने राइट शिफ्ट किया तो ये बिट्स हमारे पास यहाँ पर आ गई और यहाँ पर हमारे पास वैल्यू जो है वो क्या आ गई, ज़ीरो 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 हो गई। इसके बाद हम कंपेयर करते हैं ए एल को टेन के साथ। बेसिकली हमारे पास जो Hexa-decimal नंबर होता है ये ज़ीरो से फिफ्टीन तक होता है, तो ज़ीरो से नाइन तक तो हमारे पास वैल्यूज़ वैसी ही होती हैं, लेकिन जब टेन आता है तो उसके अगेंस्ट हम कैपिटल ए लिखते हैं, जब इलेवन आता है तो उसके अगेंस्ट हम बी लिखते हैं, जब ट्वेल्व आता है तो उसके अगेंस्ट हम सी लिखते हैं। तो यहाँ हमने कंपेयर किया क्या ए एल में टेन है, अगर ये जंप इक्वल होगा तो कैपिटल ए पे हम जंप कर जाएंगे, अगर ये टेन के इक्वल नहीं है फिर कंपेयर करेंगे इलेवन के साथ, जंप इक्वल कैप बी पे जंप कर जाएंगे। कंपेयर ए एल को ट्वेल्व के साथ, जंप इक्वल कैप सी पे जंप कर जाएंगे। Compare A L thirteen jump equal cap D पे जंप कर जाएंगे। कंपेयर ए एल को फोर्टीन के साथ, जंप इक्वल कैप ई पे जंप कर जाएंगे। कंपेयर ए एल को फिफ्टीन के साथ, जंप इक्वल कैप एफ पे जंप कर जाएंगे। अगर इनमें से कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं होती तो फिर हम क्या करते हैं, फिर हम ए एल की वैल्यू को डी एल में मूव करते हैं। फिर ए एल की वैल्यू जो होगी वो ज़ीरो से नाइन तक होगी। डी एल में फोर्टी एट ऐड करते हैं, उस नंबर को हम आस्की में कन्वर्ट करते हैं, कन्वर्ट इनटू आस्की, और उसके बाद ज़ीरो टू ए सर्विस को कॉल करते हैं, Interrupt ट्वेंटी वन एच, वो नंबर हमारा स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले हो जाएगा। यहाँ से हम कहाँ जाते हैं, जंप नेक्स्ट करते हैं। अगर इसमें से कोई भी कंडीशन हमारी ट्रू हो जाती तो फिर हम इस लेबल पर आते कैप ए पे। अगर हमारे पास टेन जो है उसकी कंडीशन ट्रू होती तो फिर ए प्रिंट होता और यहाँ से हम जंप नेक्स्ट पे चले जाते। और अगर कैप बी वाली हमारी कंडीशन इलेवन वाली कंडीशन ट्रू होती तो फिर हम यहाँ पर कैप बी पे आते, बी प्रिंट करते तो यहाँ से जंप नेक्स्ट पे चले जाते। अगर हमारी ट्वेल्व वाली कंडीशन ट्रू होती तो फिर हम सी पर आते, अगर थर्टीन वाली होती तो डी पर आते, फोर्टीन वाली होती ई पर आते, और अगर फिफ्टीन वाली कंडीशन ट्रू होती तो फिर हम एफ पर आते। तो यहाँ पर अभी फ़िलहाल हमने ये कहा कि वन ज़ीरो वन ज़ीरो है तो वन ज़ीरो वन ज़ीरो के अगेंस्ट हमारे पास क्या होगा, ये वाली कंडीशन हमारी ट्रू होगी, ए प्रिंट होगा, जंप नेक्स्ट, कंट्रोल हमारा कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पे नेक्स्ट पे आ जाएगा। अब बी एल में हमने अपनी वैल्यू जो है वो स्टोर की हुई थी। बी एल की वैल्यू हमारे पास क्या थी, B L is equal to one zero one zero one zero one one. अब उस वैल्यू को जो बी एल में पड़ी हुई है इसको हमने ए एल में मूव किया। अब हमें क्या चाहिए, हमें ये वाली बिट्स ऑन चाहिए, क्योंकि ये वाली बिट्स जो हैं ये तो हम प्रिंट कर चुके हैं, इसकी आउटपुट तो डिस्प्ले कर चुके हैं। अब हमें क्या चाहिए, इस बी एल रजिस्टर में से हमें ये चार बिट्स जो हैं ये हमें अनेबल चाहिए। तो हमने बी एल की वैल्यू को ए एल में मूव किया। अब हम एंड कर रहे हैं ए एल को किसके साथ, ज़ीरो एफ एच के साथ। तो इसका मतलब ये होगा कि हमारे पास जो ए एल की वैल्यू होगी वो हमारे पास अब that is equal to zero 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 और वन ज़ीरो वन वन। ये जो हमारे पास चार बिट्स होंगी, जो राइट मोस्ट फोर बिट्स होंगी ये हमारी एनेबल होंगी, और लेफ्ट लेफ्ट साइड वाली हमारी ये जो फोर बिट्स होंगी हमारी डिसेबल होंगी। फिर अगेन हम कंपेयर करते हैं ए एल को टेन के साथ। अगर ये हमारे पास कैप ए वन अब हमारे पास लेबल है, यहाँ पर जंप कर जाएगा। अगर ये कंडीशन ट्रू होगी तो कैप बी वन पे जंप कर जाएगा। अगर हमारे पास ये कंडीशन ट्वेल्व ये कंडीशन ट्रू होगी तो कैप सी वन पे जंप कर जाएगा। अगर ये कंडीशन ट्रू होगी तो थर्टीन पे जंप कर जाएगा। अगर ये कंडीशन ट्रू होगी फोर्टीन पे जंप कर जाएगा। अगर ये कंडीशन ट्रू होगी फिफ्टीन पे जंप कर जाएगा। अगर इनमें से कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं होती तो इसका मतलब ये हुआ कि फिर हमारे पास जो नंबर है वो ज़ीरो से नाइन के बिटवीन है। फिर उसमें हम 48 जो है वो ऐड करेंगे ताकि उसको आस्की में कन्वर्ट करें। ज़ीरो टू ए सर्विस हम ए एच में मूव करेंगे, Interrupt ट्वेंटी वन एच को कॉल करेंगे ताकि वो नंबर जो है हमारा स्क्रीन पे डिस्प्ले हो। यहाँ से कंट्रोल हम ट्रांसफ़र करेंगे जंप एग्जिट पे। अगर इनमें से फॉर एग्जांपल इनमें से कोई कंडीशन हमारी ट्रू हो जाती है, compare A L comma ten, compare A L comma eleven, तो फिर कंट्रोल हमारा कहाँ पर आएगा, ये कैप ए वन पर आएगा। यहाँ पर हम डिस्प्ले करेंगे मूव डी एल में ए, इसी तरीके से कैप बी वन, फिर हम मूव करेंगे डी एल में बी, इसी तरीके से cap C one, D L में सी, और इस तरीके से हम अपने ये कैपिटल लेटर्स हैं ये डिस्प्ले करेंगे। और यहाँ से जैसे ये कंडीशन हमारी ट्रू होगी किसी भी एक लेबल की, तो यहाँ से हम कंट्रोल कहाँ पर ले जाएंगे, हम जंप एग्जिट पे ले जाएंगे। और एग्जिट में हम लोगों ने कोड लिखा हुआ है move A H comma four C H interrupt twenty one H main end P और एंड मेन। इसके बाद हम अपने प्रोग्राम को इमुलेट करते हैं, रन करते हैं, तो यहाँ पर हम देखें तो हमारे पास आउटपुट जो है वो हमारे पास डिस्प्ले हुई ए बी। तो यहाँ पर अगर हम लोगों ने जो इनपुट लिया था नंबर वो अगर हम देखें तो वो हमारे पास क्या है, that is a one zero one zero. ये बेसिकली इक्वल होता है टेन के, टेन के, और टेन को हम हेक्सा में किससे रिप्रेजेंट करते हैं, ए से रिप्रेजेंट करते हैं। ये अगला जो हमारे पास नंबर है वन ज़ीरो वन वन, ये इलेवन के इक्वल होता है और इसको हम हेक्सा में बी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो स्क्रीन के ऊपर हमारे पास जो आउटपुट आ रही है that is a ए और बी। इसका मतलब ये है कि ये जो हमने प्रोग्राम लिखा है ये हमारा बिल्कुल सही एग्जीक्यूट कर रहा है। आज तक के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।